Hello friends, Welcome to High Study, Monuments of India जो कौन सा Monuments किसके द्वारा बनाए गया है इस पर एक कोस्चन आप लोगों को किसी ने किसी अग्जाम में देखने को मिल जाता है आप किसी भी Government exam की preparation कर रहे हूँ और जो आप लोगों का exam चल रहा है FCI Assistant Grade 3 के लिए यहां से तो आप लोगों को हर एक सिप्ट में एक कोस्चन डिरेक्टली देखने को मिल रहा है कि कौन सा Monuments किसके द्वारा बनाए गया है तो इस वीडियो में हम लोग जितने भी Monuments से IMPORTENT IMPORTENT में आप लोगों को सारे कवर कर वा दूँगा 10 से 12 मिनट का यह वीडियो होने वाला है और इसमें हम लोग सारे Monuments cover कर लेंगे तो चलिए देख लेते हैं सारे के सारे IMPORTENT एक One Liner की फों में मैं आप लोगों को करवाँगा कि कौन सा Monuments कहां पर है और वो किसके द्वारा बनवाए गया है तो दो ही question आते हैं या तो आप लोगों से पूछ लेगा कि वो Monuments कहां पर है या फिर आप लोगों से पूछ लेगा कि वो किसके द्वारा बनाए गया है अजन्ता का मतलब ही होता कोई नहीं जानता तो जो कोई नहीं जानता वो गुप्त होता है तो अजन्ता के वो किसके द्वारा बनवाए गया थी गुप्त रूलरा की द्वारा बनवाए गया थी और यह कहां पर है यह भी महाराष्ट के उरंगाबाद में पढ़ती है कौन स और इसके दिवारा बनवाए गयाता तो चंदेल शास्टों के दुवारा बनवाए गया था। उसके बाद नेक्स रहता है था धारण पोर्ट जो धार का पोर्ट है तो आपर इस्तित है तो मद्य परदेश के धारण में ही इस्तित है और इसको किस्ते दाइबाबै गया ता मोभारम बंबिन तुगलक की दाइबाइब एधा कुटूव शही के दाइट गूरा वह सून्ज। जगे केरला में पढ़ती तो केरला में इस्तिता और इसको पुर्तगास जी की दुवारा बनवाया गया तो जो पुर्तगास होगे रहते उसके बाद नेक्स आता है आप लोग का विजे इस्तम इसको विक्ट्री टावर भी बोलते है तो यह कहां पर सिट्वेटीड है यह कुमबा के दुवारा बनवाया गया तो विजे इस्तम को उसके बाद नेक्स आता है आप लोग का कुतूब मिनार जो कुतूब मिनार दिल्ली में इस्तिता और किसने बनवाई थी कुतूब दीन एबक ने बनवाई थी और जो आप लोगा कुतूब दीन एबक का जो रूल स जोपड़ा ये कहां पर सिच्वेटेड़ है ये अजमेर में सिच्वेटेड़ है ये भी कुतुबदीन एबक के द्वारा ही बनवाए गया था उसके बाद होजखास आप लोग कहां पर सिच्वेटेड़ है दिल्ली में इस्तित्वर ये अल्लावदिन खिल जी के द्वारा ब को वेजा था यह आप लोग नहीं भूलेंगे उसके बाद आप लोग याद रख सभते कि मार्केट में रिफोरम स्कून करöyle कर आ आया था यह को बहुत आए था उसके बाद अलक जन्डर दित्टे कि सको बोला जाता है यह अपर ने आप लोग को बन आ गये तो एक दियान रॉज़ को द्ivity अगर आप लोग को सब्सक्रां को बहुत ہے तो ससवाथ किसको बोलतें तो आप लोग का फिरोस्ता तुगलक को बोला जाता है दिल्ली सल्तनत का अकपर उसके बाद नेक्स्ट आता है आप लोग का बुंदी फोर्ट जो बुंदी फोर्ट है ये बुंदी जगह राजस्थान में पढ़ती और रानी नाथवती के दुवरा ये बनवाए गई थी पिर आता है एक मोती मस्जिद जो आप लोग का दिल्ली में रेड़ फोर्ट है उसके अंदर एक मोती मस्जिद बनी गई ये तो ये किस के दुवरा बनवाए गई थी औरंग्जेव ने कब तक रूल किया कि आप लोग निया ढख और ना अनको बाराँ सथा पर रेड़ वोट दिल्ली में और यह साजा के दौरा बनवाए गया था रेड़ पोट उसके बाद नेक्स आता है आप लोग का जो हुमायू टोंब है जो हुमायू टोंब यह किस काहं पर सिच्वेटिटिड है दिल्ली में सिच्वेटिड है और हमीदा बानो बेगम जो वाइप पोप हुमायूती उसके द्वारा बनवाय गया था हुमायूत उसके बाद नेक्स्ट आता है आप लोग का साली मार भाग यह कहां पर सिच्वेटेड़ है सिरिनगर में सिच्वेटेड़ है और यह किसके द्वारा बनवाय गया था यह कोश्चन आप लोग का 14th of January को पूछा गया था उसके बाद नेक्स्ट आता है आप लोग का सेंट जोर्ज फोर्ट जो सेंट जोर्ज फोर्ट यह तमिल नाडू यानि चैन्नी में इस्थीत है और इसको किसने बनवाय था तो इस इंडियां कंपनी ने बनवाय था यह वियाद रख सकते तो 1649 में बनवाय था यह उसके बाद नेक्स्ट आता है आप लोग का सेर्शा टॉम जो सेर्शा का जो टॉम है कहां पर सिच्वेटेड़ है तो सासराम बिहार में सिच्वेटेड़ है और सरनोब सेर्शा के दुवारा सेर्शा का टॉम बनवाय गया था सेर्शा के दुवारा और हुमाय के बीच में दो बैटल लड़ी गई थी एक बैटल लड़ी गई थी आप लोगों की 1549 में और एक next बैटल लड़ी गई थी आप लोगों की 1540 में दोनो बैटल आप लोगों को ध्यान रखनी है most important battle है कोई से भी पूछी जा सकती है जो 40 में लड़ी गई थी वो battle of कन्योज या फिर battle puppies भिल्गराम थी और जो battle of 14 थी ती वो आप लोगों की 1549 में लड़ी गई थी battle of 14 battle of 14 вас पंदरा सो 49 battle ofmeeры chronos भैटल लड़ी गई थी आप लोगों की 154 में लड़ी गई थी उसके बाद next रताता है आप लोगा ने अगरा में अकबर की दौरा बनाए गया है उसके बाद नेज़ अता है लोगा जो डिली में पुराना किला你好 है इस दीदική जीर सेर्थ शृरी के दौरा बनाए गया और सेर्थ सूरी का मकबरत सा सरम भीहार में हम लोग उपर दिख चुकें इसके बाद НАक्स आता है आप लोगह अकबर का टोंब कहा पर इस्टित ाहु अ मिखस पूर्म ke जपर रहे गया ता ज्यांगिर के रह बने गया ता चस्म SS यह जम्म कश्मिर में इस्टित है। ये बने हो गई थी, अली मर्दान के द्वारा बनवाए गई थी, चसमे साही खान, अली मर्दान के द्वारा, उसके बाद नेक्स आता है आप लोगा, एतमाद उद्दोला का जो टॉमब है, आगरा में ये किसके द्वारा बनवाए गई था, और ताज महल जो आगरा में ये क सांजा के दWARAR बनवाएगा गया उसके बाद नेक्स्ट आता है आप लोका दिवाने खास, जो दिवाने खास है यह कहांपर सिचक्वेटेड़ है, आग राख फोट में है। यूपी में यूपी में और यह किसके द्वारा बनवाए गाए गये था बड़ा इए बड़ा इमां बाड़ा यह लखनों में सिच्वेटेटायद आ बनवाइ गया था नेक्स्ट आता है आप लोग का पादरी की हवेली तो यह आप लोग के पटना विहार में है और इसको किसने बनवाय था तो फादर कैपु कैपु कैपुची अन्नी के द्वारा बनवाय गई थी पादरी की हवेली नेक्स्ट आता अब लोगों कवर्ट विलियम जो फर्ट विलियम इन कलकत्ता में सिच मूल्ड और लोरुर कि दोरा बनवाए गया है उसके बाद भेबी का मक्षट है उरंगबाद महराष्ट में इस्तित्त है बेबी का मक्षट आप लोगों सबदर जंक का मखबरा यह दिल्ली में इस्थित हैं और यह स्जाओत दोला के दुणाद बनवाय गया है इसके बाद नहीं आता है आप लूगावल मट बोल सकते हैं आ बयेलूर मट बहुं लोग जो है इने को आप तही कहां पर इस त्रि problem को पढ़ी ततनी तस वामर के ने चिकागों द्वार बनवाय गया ता रहविद्धन्नाथ टैगोर को जुन नोबल दिया गया था लिटरिचर है था अर्ग बनवाय गया ता क्यों आप लों rival का पर या आप लोग Quand subconscious वैश्तित्व यह किस ने स्कूरे घ्रीटीश पेश्त वहलों के दिवारण बनवाए गया तो तो ऐ दिल्ली ही और इसको किसा द्वारा है कि द्वारण सेया दिल्ली में और इसको नेस्ट आता आता आप लोगों का विक्टोरिया जो Victoria Memorial है यह कोलकात्ता में s situated है और यह पस्छिम मंगाल में उसके बाद आता है आप लोग का बोटनिकल गार्डन यह कहांपर situated है यह भी पस्छिम मंगाल के स्रिवपूर में स्तित है बोटनिकल गार्डन नेक्स्ट हाता है आप लोगका sunset point जो sunset point यह कहाँ पर यह मांट अबू राजस्तान में है sunset point और उसके बाद जो next आता है आप लोग का चार मिनार यह most important चार मिनार यह भी पूछा जाता है कि आप लोगों से कि चार मिनार है यह किस disease को denote करती तो आप लोग याद रख लें ना plague plague के बारे में जो related है वो चार मिनार है उरी हैदराबाद में इस्तित है और इसको कुली कुतुब सिच्वेटेड़ है यह भी पूरी उडिसा में है और इसको किसके द्वारा बनवाय गया था चोला गंगा देव के द्वारा बनवाय गया था जगनाट आता आप लोगा लक्समन टेंपल उसके बाद नेक्स आता आप लोगा most important है यह कहीं बार पूछा जा चुका जो दिलवारा जैन टेंपल है यह मांट अबु राजास्थान में इस्तित है और इसको विमल शा के दुवारा बनवाय गया था दिलवारा का मांट अबु में इस साहिब जो एक golden temple है वो आप लोगा पंजाब के अम्रित सर में इस्तित है और इसको किसने बनवाय था इसको बनवाय था महराजर रंजीत सिक्क के बनवाय गया था हर मंदिर साहिब उसके बाद नेक्स आता आता आप लोगा जो काले temple पसी मंगाल में इस्तित है कोलकत्ता मे और इसको रानी रासमोनी के द्वारा बनवाय गया था लक्समी नारान टेंपल यह आप लोग का दिल्ली वाला है और इसको बिरला फैमली ने बनवाय था लक्समी नारान टेंपल दिल्ली वाला नेक्स आता आप लोगा खिड की मस्जित कहां पर रहे यह आप लोग की दिल ना सकता है कि मक्का मस्जिद कहां पर है तो हिदराबाद में है और कुली कुतुब साह के दौरा बनवाए गई थी मक्का मस्जिद नेक्स रता है आप लोगा पत्थर की मस्जिद जो पत्थर की मस्जिद है या आप लोग की पटना बिहार में है और इसको किसके परवेश साह वाले इसको नूर्जा के दौरा बनवाए गया था उसके बाद नेक्स देख लेते जामा मस्जित आगरा वाली किसने बनवाए थी सांजा के दौरा बनवाए गया थी मोती मस्जित मैं आप लोगो उपर बता चुका हूँ जो आगरा के फोर्ट में दो मोती मस्जित आप लोग के monuments ते जितने भी ते मैंने सारे के सारे cover कर वा दिया है इतने भी अगर इससे फोर्ट से लेटेड अब बे कोई भी question आता है आप लोग का monuments से तो इससे बार ने जाएगा इसमें हम लोगोंने सारे monuments cover कर लिये हैं वीडियो देखने के लिए धन्यवाद thank you Hello friends, Welcome to history International boundary line किन दो country के बीच में boundary line को क्या बोला जाता है इस पर एक question आप लोगों को किसी ने किसी exam में देखने को मिल जाता है आप लोग किसी भी government exam की preparation कर रहे हूं सब के लिए ये topics important होता है और जो आप लोगों का FCI report corporation ओप इंडे की और से जो exam conduct करवाय जा रहा है assistant grade 3 के लिए यहां से भी आप लोगों को boundary से related एक question देखने को मिल रहा है तो चलिए हम लोग इस वीडियो को शुरू कर लेते हैं लगबग लगबग 5-7 मिनट में हम सारी की सारी importance line कवर कर लेंगे तो जो सबसे पहली line आते हैं आप लोगों के दूरंड लाइन आती है और यह किसके बेच में है यह आप लोगों की India and Afghanistan जब independent से पहला करते थे उस समय तो यह India and Afghanistan अलग हुआ करते थे तो इंडिया and Afghanistan के बेच में पढ़ते हैं दूरंड line और यह line कब decide की गई थी 1896 में बाई मोर्टी मर डूरंड के दुवरा डिसाइड की गई थी अब पुछे ये लाइन किस-किस के बीच में अब आप कंडिर कमेंट करके बताओगे किसरी लाइन इसके बीच में तो मैं पहले बता देता हूँ अब ये जो लाइन है ये आप लोग की पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच में पढ़ती है क्योंकि 1927 में इंडिया का डिवाजेशन हो चुका था तो आप लोगों के लिए ये लाइन के लिए रोचुके गई दूरंड लाइन उसके बाद nella cnd लाइन आती है आप लोग की लिए जो हिंडन बर्ग लाइन ये जर्मनी और पोलंड के बीच में शिर्प आप लोग की तना याद रखना है यही पुछा जाएगा आप लोगों से की हींडन बर्ग लाइन कि kund influetya के बीच में ही तो यह आप लोग को ध्यान रखना है कि कहाँ पर पढ़ती है उसके डेमोकरेटेशन बिट्वीन फोर स्टेट्स जो चार स्टेट्स है उनका जो उनके बीच में ही पढ़ती है कौन से लेन ती आप लोग की मेसं डिक्स लाइन यह कुछ जाएगा आप लोगों से कि मैसोन डिक्षन लाइन ये किस कंट्री तो यह आप लोग ध्यान दिख ले लियन दे हुलिए स्टेट्टस में मैसोन डिक्षन लाइन नेक्स्स लाइन आते हैं आप लोगों कि मर्जीन लाइन किया होती है ने差 में कि ए네 Lynn qatri garant की दौ़ारा प्रांस का अलोंग इट्स बोर्डर विद जर्मनी तो फ्रांस का जो बोर्डर जर्मनी के साथ ता उसका जो 40 पिकर्षन की आगया था 320 किलोमेटर लाइन का तो उसी लाइन को बोलते है यही पुछा जाएगा आप लोग इससे कि Marginal Line किन दो कंट्रियों के बीच में है तो आप लोग धियार निकलेना फ्रांस एंड जर्मनी के बीच में उसके बाद नेक्स आती है आप लोग कि Main Raheem Line मेन रहीम लाइन किस-किस के बीच में तो ये रूस एंड फिल्लेंड के बीच में मेन रहीम लाइन बस इतना ही आप लोग को याद रखना है उसके बाद नेक्स आती है आप लोग की मैक मोहन लाइन जो मैक मोहन लाइन है ये इंडिया एंड चाइना के बीच में मेकमान लाइन यह आप लोग ध्यान अकलीन ना मेकमान लाइन उसके बाद नेख्ष नातीं आते हैं ऊड़लु कि मेडिशन लाइन जो मेडिसिन लाइन है यह आप लोगोगári की पॉलर्ड य All रखनी है वर्डर नेशिय नातीं याद रखparkनी है और यह लाइन आप लोग पूछी जा चुकिए रैड किलिप लाइन रेड ककलिप लाइन आप लोग की डुड की गई थी द्रोन बाइधा सिर्य Но गूल ने किसके चारी में यह एक लाइन है किसके दुवारा जर्मनी ओन इट्स बॉर्डर विद फ्राज जर्मनी के दुवारा यह लैंड रोके गई थी जो उसका बॉर्डर पड़ता है फ्रांस के साथ कौनसी सेज़ प्रेट लाइन उसके पाद देख लेते नेक्स आते आप लोग की सेवेंटी परल लाइन अब तो यह एक ही बोला जाता है उसको भी एतनाम ही बोलते है उससे पहले दो पार्ट में डिवाइडेट था उत्री विएतनाम एंड साथ विएतनाम उसके बाद देख लेते नेक्स आते हैं आप लोग के ट्वेंटी फोर्थ परलाइन विच पाकिस्तान क्लेम यह हम क्लेम नहीं करते सिर्फ पाकिस्तान कहता है कि इस तरह की कोई लाइन है हमारी तरफ से यह जो खारी से इसको खारी कह जाता है कि ऐसी कोई लाइन नहीं है आप लोगों के इंडिया पाकिस्तान के बीच में तो ऐसी कोई लाइन नहीं है आप लोगों से पुछा जा सकता ह की 38th parallel line की दो country के बीच में तो North Korea and South Korea के बीच पढ़ती है 38th parallel line उसके बाद आती है आप लोग की 49th parallel line या आप लोग की US से और कनाड़ा की जो boundary होती है उसको 49th parallel बोलते हैं तो आज सारी की सारी important lines थी मैंने आप लोग के लिए cover करवा दिया इनमें से कोई भी लाइन आप लोगों से पूचे जा सकते हैं किसी भी exam में इसका पेडियाप चाहते हैं तो पेडियाप में आप लोग को Telegram Group High Study के नाम से उसमें प्रवाइड करवा दूँगा उस गुरूप का लिंक आप लोगों को इस वीडियो के